हेलो एब्रीवन यूनिक ऑन्लाइन गुरू में आपका स्वागत है मेरा नाम प्रवीन तिवारी जैसा कि पिछली टॉपिक में हम लोग चर्चा किये थे correctly spelled word के बारे में और मैंने बताया था कि आज हम नई टॉपिक के साथ जो है उपस्थित होंगे तो नई टॉपिक के साथ हमारा आज का नया टॉपिक है टेंस टेंस के बारे में जान लेते हैं टेंस है क्या टेंस कहा जाता है क्रिया का वह रूप है टेंस is the form टेंस is the form taken by the verb shows time of action अर्थात टेंस क्रिया का वह रूप है जो कार्य के समय को दर्शाता है तो कार्य के समय को दर्शाने का मतलब टाइम आफ अगर कार्य का समय क्या होता है जैसे कोई भी वाक्य लिखा है उसमें अगर कार्य के होने का समय है अगर कारे के बारे में किस समय में कौन सा कारे हुआ तो समझेए वह टेंस है टाइम और टेंस में यही अंतर होता है टाइम क्या होता है और टेंस क्या होता है टाइम का मतलब यह है कि उसमें कारे नहीं होता और टेंस का मतलब होता है उसमें कारे होता है time or tense में अंतर जैसे मान लीजे हम यह कह दें I am a teacher तो यह present time है इसको हम present time कहते हैं न कि इसको हम tense कहेंगे यह tense नहीं है बलकि यह present time है और अगर हम कह दें tense क्या है जैसे कहा जाए I teach English कि मैं अंग्रेजी पढ़ाता हूं तो यह क्या है यह हमारा प्रजेंट टेंज है इसमें कारेक के होने का बोधन नहीं हो वहां पर हम क्या कहते हैं इसको टाइम कहते हैं से सिर्फ इसमें existence की बात होती है अस्तित्य की बात होती है कि क्या है, क्या था या क्या होगा बस ये चीजे होती है time और tense में यही अंतर है time tense और time में अंतर तो समझ में आ गया होगा लेकिन इसके बाद tense कितने प्रकार के होते हैं main इस पर focus करते हैं तो, tense हमारे 3 होते हैं, tense होते हैं 3, एक होता है present, दूसरा होता है past और तीसरा होता है future, समझना बहुत आसान है, याद रखेंगे present क्या होता है, जो है, वो क्या है, वरतमान है और जो था, वो क्या था, past था, और जो होगा, तो जो है प्रेजेंट है जो था पास्ट था और जो होगा वो फ्यूचर होगा एक-एक अक्छर सबका याद कर लेते हैं पीछे से गाथा है याद हो जाएगा गाथा है तीन अक्षर याद करेंगे तो पूरे टेंस की गाथा याद हो जाएगी और इसमें कुछ करना नहीं है गा मतलब future, था मतलब past और है मतलब present अर्थात किसी भी वाक्य के अंत में अगर आपको गागेगी दिख जाएगा तो समझे वो future है इस तरह से ये तीन टेंस होते है तो याद रखेंगे गा था है और इन तीनों टेंस की चार-चार सब केटेगरीज होती है चार-चार सब केटेगरीज जिसको हम कहते हैं and indefinite, indefinite, continuous, perfect or perfect continuous. यह तीनो टेंस की चार-चार सब केटेगरीज हैं, याद कैसे करेंगे, सब को यह समझना है, इसमें आपको दिखेगा ता, इसमें आपको दिखेगा रहा, इसमें आपको दिखेगा चुका, और इसमें आपको दिखेगा से, रहा इसमें आपको दिखेगा से रहा तो कैसे याद करेंगे जैसे ता है ता था तो प्रजेंट और पास्ट हो गया गागेगी को केवल छोड़ देते हैं फिर जैसे रहा है रहा था रहा होगा चुका है चुका था चुका होगा से रहा है से रहा था और से रहा होगा यानि कि ये चारicken के ये चारों सबकेटेगरी जो है इस तरह से इसको याद करेंगे लेकिन अब ये जो है इनके सिम्बल नहीं है किसी भी वाक्य के अंत में तातेती आ जाए तो यह मत इससे अंदाजा लगाईए कि यह present indefinite tense ही होगा हाँ ज्यादातर cases में तातेती आपको किसी भी वाक्य जो हम जैसे बोल देते हैं कि किसी भी वाक्य के अंत में तातेती लगा हो तो वाक्य के अंत में नहीं पहला concept तो यह समझेगा कि वाक्य के अंत में बलकि वाक्य की क्रिया के अंत में तातेती अगर लगा हो तो वह present tense होता है present indefinite tense होता है तो अगर कोई अगर कह दिया वाक्य क इंत में उसको बोल सकते हैं यह कुट्ता है यह पत्ती है तो यह क्या प्रजेंट इंडैफिनिट स्वोगा नहीं होगा काड़ी जिसमें कारेक λέraft होने का बोध्य हो यानि कि क्रिया जब होगी क्रिया क्रिया के एंत में तातेती होगा तो वहां पर present indefinite tense होता है दूसरी चीज़ सभी में मैंने बताया कि सभी क्रिया के अंत में तातेती लगे रहने से इसका यह मतलब नहीं हो जाएगा कि यह प्रेज़ेंट definite tense ही है या किसी भी वाकिके अंत में आपको रहा रही मिल जाये तो इसका मतलब यह नहीं है कि यह वाल continuous tense है तो बहुत सारे अगर दे रहे हो तो उसमें जो है ये बहुत ही important टोल प्ले करता है तो इसके लिए हम जो है एक एक के बारे में विस्तार सा चर्चा करेंगे लेकिन सबसे पहले जो हमें जानना है वो इनका परिच्चे जानना है परिच्चे क्या है जिसे मैंने बताया आप इससे अंधाजा लगा सकते हैं कौन सा tense होगा और कौन से tense के साथ कौन सा helping verb आता है और कौन सा main verb आता है ये भी माइने रखता है तो समझते हैं कैसे आपको याद करना है इसको तो indefinite कोई भी होगा आपको उसमें V1 दिखेगा और continuous कोई भी होगा उसमें आपको V4 यानि verb प्लस ing form दिखेगा और perfect tense कोई भी होगा उसमें आपको V3 दिखेगा और perfect continuous कोई भी होगा उसमें आपको बीन के साथ V4 दिखेगा ठीक तो ये एक तरीका है कैसे जानेंगे किसी भी indefinite किसी भी continuous किसी भी perfect या किसी भी perfect continuous tense में यही main verb आने है इसके अलावा कुछ नहीं आना है पहली चीज दूसरी चीज इन सब के साथ helping verb भी आता है तो helping verb याद करने का तरीका क्या है यह समझ लीजिए दू बी है दू बी है दू बी है के साथ क्या क्या आता है मतलब दू डूस डिट के साथ वन यानि वन मतलब फस्ट फ़र्म अब बी मतलब इस एम आर वाज वर के साथ फौर्थ फ़र्म और हैब हैज हैड के साथ वर्ब की थर्ड फ़र्म तो डू बी हैब बाई वन फोर थ्री यह याद रखना है किसी भी helping verb के साथ कौन सा main verb आना है यह तैह है इसको हम कहते है helping verb इसको कहा जाएगा helping verb इसको कहेंगे main verb तो do does did plus v1 यानि कि यहाँ पर आपने देखा क्या है v1 है यानि कि do does did का प्रयोग indefinite tense में ही किया जाएगा यहाँ पर आपने देखा यह fourth form है तो fourth form क्या है is mr was were इसी में आएगा और third form यहाँ पर लिखा है तो यानि कि have has had इसमें आएगा clear दूसरी चीज ये है बीन, बीन क्या होता है ये बी का थर्ड फार्म होता है, यानि कि ये थर्ड फार्म है तो इसके साथ भी क्या आना है, है भैस हैड आना है, तो ये चीजे आपको अच्छे तरीके से समझ में आई होंगी, कि हमको कौन से टेंस में किस helping verb और किस main verb का प्रयो सकते हैं, आगे बढ़ते हैं, इन सभी चीजों को आप जरूर नोट डाउन कर लीजेगा, क्योंकि ये आपको आगे बहुत काम देने वाले हैं, ज्यादा तर लोग जो है इसमें confused हो जाते हैं, कैसे हम translation करें, कैसे हम helping verb का प्रयोग करें, तो इन सब चीजों को आपको सुध जना होगा, जानना होगा, तो ये इसमें बहुत ही महत्वण भूमी का अधा करते हैं, आगे देखते हैं, तो है, detail में आपने उसको देख लिया, 12 tense क्या होते हैं, अब हम आपको एक-एक tense के बारे में चर्चा करेंगे हम सब, और एक-एक tense के बारे में बिधिवत हम उसको पढ़ेंगे, सबसे पहला आता है, present indefinite tense, present indefinite tense, तो इसको कुछ लोग कहते हैं, ये simple present tense भी है, इसको कहते हैं, simple present tense भी कह देते हैं, तो simple present और present indefinite में अंतर होता है, simple present और present indefinite में क्या अंतर होता है, इसमें कारिका होना पाया जाता है, और इसमें केवल समय की बात होती है, इसमें आपको केवल समय की बात करेंगे, इसमें कारी के बारे में बिलकुल भी बात नहीं करते, जैसे, मान लिजए जब ही मैंने एक sentence लिखा था, आई एम आटीचर, आई एम आटीचर, इसमें का जाए ही इस डॉक्टर, यू आर एन स्टुडेंट, तो ये तीन वाक के लिखे गए हैं, और तीनों ही वाक्यों में आप देखेंगे, तो इसमें किसी में भी किसी भी कारिका होना नहीं, बलकि ये इनके अस्तित्तु की बात करता है, प्रोफेशन की बात कर रहा है, कि I am, मैं हूँ, He is, वह है, you are, आप हैं, तो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ होना है, केवल जो है, अस्तित्तु की बात है, एक्जिस्टेंस की बात है, दूसरा कुछ नहीं, जैसे मान लिजी अगर आ गया, आई प्ले होकी, यू प्ले क्रिकेट, He teaches mathematics, तीन वाक के लिखे गए हैं, तीनों वाक्यों का अगर आप अर्थ देखें, तो I play honky, मैं honky खेलता हूँ, इसमें कारिका होना है play, इसमें play, और इसमें teach, तीनों में ही, जो क्रियाएं हैं, इस इन क्रियाओं का अर्थ क्या है, इसे खेलना और पढ़ाना, तो कारिका होना जहां पर रहता है, तो उसको हम कहेंगे present indefinite, और जहां पर केवल अस्तित्त की बात होती है, वहां पर हम उसको कहेंगे present simple, तो अंतर समझ में आ गया होगा, आगे देखते हैं, कैसे इनका प्रयोग किया जाता है, कैसे हम इनका सही प्रयोग करते हैं, present indefinite tense का प्रयोग कैसे किया जाता है, परिक्षा में सबसे ज़्यादा आपसे जो question किया जाता है, वह 12 tenses से नहीं होते, बलकि जो है, गिन करके 4-5 tenses से आते हैं, उन सब के बारे में आपको बताएंगे कि कौन कौन से tense से question आते हैं exam में, और किस तरह के question आते हैं, ये सारी चीजों का हम लोग जो है, detail में इन सब को पढ़ेंगे, तो ये present indefinite tense, इनका प्रयोग कैसे करते हैं, तो ये पहली चीज तो ये जानना है, इनका प्रयोग होता है, जो चीज ये जैसे universal fact हो, यूनिवर्सल fact हो, scientific fact हो, scientific fact हो, proverbs जितने भी बोले जाते हैं, sayings जितने भी बोले जाते हैं, या quotations जितने बोले जाते हैं, इन सभी को present indefinite tense में ही रखा जाता है, इससे हट करके नहीं रखा जाता, इसके अलावा आप बात करते हैं, habitual action की, तो ये habitual action भी जो है present indefinite tense के ही अंतर गताता है, जैसे युनिवर्सल fact क्या है, युनिवर्सल fact है, the earth moves moves around the sun यह fix है, और यह कभी भी इसको दूसरे tense में नहीं लिखा जा सकता, अर्थ moves around the sun, यानि कि पृत्वी सूर्य का चक्कर लगाती है, और यह तैह लगाती थी, लगाती है, लगाती रहेगी, यह कभी भी बदल नहीं सकता, यानि कि यह युनिवर्सल fact है, यह scientific fact है, यह तैह, इसी तरह से जैसे हम प्रोबब बोलते हैं, किसी भी मुहावरे की बात करते हैं, प्रोबब मतलब मुहावरा होता है, saying मतलब कहावत और quotation मतलब कथन होता है, और habitual action, आदतनकार है जिसको हम कहते हैं हिंदी में, तो प्रोबब जैसे मान लेजी हम कह दिए, every potter praises his pot, तो यह जो प्रोबब्स होते हैं, प्रोबब का हिंदी अर्थ निकालते हैं, तो अंग्रेजी में तो कुछ और होता है, लेकिन हिंदी में इसका आर्थ कुछ और हो जाता है, जैसे इसका आर्थ ही होगा, अपनी दही को कोई खटा नहीं कहता, तो every potter अब कोई भी है, अपना जिसके लिए एक सब्द और एक वाक्य और भी बनाते हैं, आपन पूत सबही को प्यारा, दो तीन चीजे जो है, एक सेंटेंस से दो तीन अर्थ आप इसमें निकाल सकते हैं, लेकिन इसका exact अगर हम देखेंगे, तो every potter praises his pot, यानि कि हर कुमार अपने घड़े की प्रसंसा करता है, तो ये भी सही है, लेकिन जो इसका साब्दी कर्थ निकल करके आता है, वो ये होता है कि अपनी दही को कोई खटा नहीं कहता है, तो इसको भी कभी भी किसी भी तरह से हम past में नहीं कह सकते या इसको हम future में नहीं रख सकते इसको हम continuous में नहीं रख सकते इसको हम perfect में नहीं रख सकते इसको जब भी रखा जाएगा हमेशा और हमेशा इसको हम present indefinite tense में ही रखेंगे जैसे saying होता जैसे कहा जाए hard and sincere labor never fails तो इमानदारी पूर्वक की गई महनत कभी भी असफल नहीं होती ये भी क्या है ये कहावत है और ये सही है तो कोई भी आप इमानदारी पूर्वक कोई भी कारे करेंगे तो उसमें आपको सफलता नहीं मिलती है तो इसको भी हम कभी भी किसी भी अन्नेटेंस में नहीं रखेंगे और इसी तरह से ये से कहा जाए quotation है जो writer quotation क्या होता है कथन किसी भी writer का या कोई भी जो लेखक होता है वो उसका जो अपना खुद का जो है बनाया गया जो वाक्य होता है उसी को हम कहते हैं quotation जैसे मान लीजे कहा जाए एक Alexander Pope ने कहा था कि a little knowledge is a dangerous thing हिंदी में इसको कहेंगे अल्प विद्या भयंकरी तो मतलब अधूरा ग्यान खतरे का निसान तो किसी भी चीज का अधूरा ग्यान होता है तो वो खतरे की घंटी समझ लीजिए आगे देखते हैं habitual action habitual action को जो हम जब बात करते हैं तो इस पर जो है कई तरह से इसको हम लिख सकते हैं इनके लिए और भी uses हैं लेकिन जो present indefinite tense में को हम कैसे लिखते हैं इसके बारे में जानते हैं habitual action जैसे कहा जाए I get up early in the morning तो मैं सुबह जल्दी उठ जाता हूँ तो ये क्या है ये हमारा जो है ये हमारी आदत है I get up early in the morning मैं सुबह जल्दी उठ जाता हूँ ये एक तरह की हमारी आदत है इसको हम कहते हैं habitual action जैसे कहा जाए He takes a morning walk everyday वो प्रद दिन सुबह टहलने जाता है तो ये भी उसकी आदत है वो जो है प्रद दिन टहलने जाता है आदतन कारे को दर्शाने के लिए केवल present indefinite tense का ही प्रयोग नहीं बलकि और भी तरीके से इनको हम ब्यक्त कर सकते है जैसे आप अक्सर जो है used to का प्रयोग देखते होंगे custom to का प्रयोग देखते होंगे habituated to का प्रयोग देखते होंगे तो इन सब में जो है इनका एक प्रयोग है जिससे हम habitual action को और भी ब्यक्त कर सकते हैं तो आदतन कारे को दर्शाने के लिए हम is, am, are के साथ used to या accustomed to या addicted to इसके साथ आपको प्लस जेरंट, जेरंट क्या होता है, वी फोर जिसको कहते हैं, काप्रयोग करके भी हम habitual action को ब्यक्त कर सकते हैं, जैसे कहा जाए कि मैं रोज सुबर टहलने जाया करता हूँ, तो I am used to going for a walk every morning. अक्सर आप लोग इसमें confused हो जाएंगे कि ये used to के साथ बहुत से लोगों के दिमाग में एक चीज़ चल रहा होगा, कि used to के साथ वर्ब की first form का प्रयोग करते हैं, यहां तो ing का प्रयोग किया गया है, तो एक चीज़ ये समझना है कि जब used to के वर्ब रहता है तो उसके साथ V1 का प्रयोग करते हैं, और तब ये क्या हो दर्शाता है, तब ये past time की discontinued habit को दर्शाता है, जैसे कहा जाए कि वह cigarette पिया करता था, तो he used to smoke, यानि कि cigarette पिया करता था, अब नहीं पीता है, लेकिन जब is MR के साथ used to आता है, तो इसके साथ gerund आता है, और gerund आएगा, तो ये क्या दर्शाता है, ये present time की आदत को दर्शाता है, तो present time की आदत को दर्शाने के लिए, इस MR के साथ used to का आना जरूरी है, केवल used to अगर रहेगा, तो उसके साथ V1 का प्रयोग करेंग, यानि infinitive with 2 का प्रयोग करते हैं, used के साथ infinitive with 2 का ही प्रयोग किया जाता है, तो द्यान में ये रखना है, इस पर जो है लोग गलत कर जाते हैं, पता नहीं होता तो वहाँ पर जो है mistake हो ही जाती है, इसी तरह से accustomed to और addicted to, तो एक चीज़ ये जानना है कि used to का हम प्रयोग कैसे करते हैं, accustomed to का प्रयोग कैसे करते हैं, और addicted to का, ये used to का प्रयोग होता है, ये good या bad habit दोनों के लिए जो ह हम इसका प्रयोग कर सकते हैं, good या bad habit के लिए होता है, accustomed to का प्रयोग good habit के लिए ही किया जाता है, इसका प्रयोग bad habit के लिए नहीं करते हैं, और addicted to का प्रयोग हमेशा bad habit के लिए किया जाता है, good habit के लिए इसका प्रयोग नहीं किया जाता है, जैसे हम कह दें, he is addicted to smoking तो यह क्या है उसकी bad habit है तो इसलिए हम इसको use करेंगे he is addicted to addicted to का प्रयोग कहा करेंगे bad habit के लिए करेंगे ठीक जिसे कहा जाए मैं तैरा करता हूँ तो I am accustomed to swimming मैं तैरा करता हूँ तो यहां पर देखे यह good habit है तैरा की जो है एक अच्छी आदत है इसलिए हम यहां पर यूज करेंगे accustomed to और smoking जो है bad habit है इसलिए हम यूज करेंगे यहां पर addicted to लेकिन इन दोनों के स्थान पर हम addicted to और accustomed to के स्थान पर हम चाहें तो यूज टू का प्रयोग कर सकते हैं तो यूज टू का भी प्रयोग किया जा बाबर जब भारत में आता है तो अपना पहला आक्रमड इब्राहिम लोधी पर करता है तो बाबर कब आता है बाबर 1526 में आता है और अपना आक्रमण किस पर करता है इब्राहिम लोधी पर करता है तो 1526 यानि की आज से 500 साल पहले की बात जब करते हैं तो कितनी पुरानी घटना है लेकिन उसको जो है अम्व्यक्त करने के लिए present indefinite tense का प्रयो करते हैं जैसे वन बाबर वन बाबर कमस तो इंडिया ही फर्स्ट अटैक्स इब्राहिम लोधी तो पास्टाइम की स्टोरीज हैं पास्टाइम की जो घटनाएं होती हैं उनको हम present indefinite tense में भ्यक्त करते हैं एक चीज़ यहाँ पर आपको यह ध्यान में रखना है जैसे अटैक है तो अटैक के साथ किसी भी preposition का प्रयोग नहीं करते हैं एक चीज़ यहाँ पर आपको नो अटैक के साथ किसी भी preposition का प्रयोग नहीं करते हैं तो यहाँ पर अटैक्स यहाँ पर आउन लिखा जा सकता था लेकिन आउन का प्रयोग नहीं करेंगे क्योंकि अटैक अपने साथ किसी भी preposition को नहीं लेता तो यह पास्टाइम की स्टोरी हो गई न्यूजपेपर की headings तो न्यूजपेपर की हेडिंग्स जैसे हम मान लिजे के हैं सडक दुर घटना में पांच की मौत और दस लोग घायल ऐसा जो है न्यूजपेपर में अक्सर हेडिंग देखने को मिलती है तो वहाँ पर हम लिखते हैं टैन डाई टैन डाई एन फाइब इंजर इन रोड एक्सिडेंट सडक दुर घटना में दस की मौत और पांच घायल तो एक चीज़ यह ध्यान में रखना है जो भी न्यूजपेपर की हेडिंग होती है तो न्यूजपेपर की हेडिंग का पहला लेटर जो भी जितने भी वर्ट्स रहते हैं उसके पहले लेटर को हम कैपिटल लेटर में लिखते हैं केवल कंजंग्सन प्रेपजीशन और आर्टिकल को छोड़ करके conjunction, preposition और article को छोड़ करके जितने भी सब दिसमें आते हैं उन सब का पहला later जो है वो capital में होता है तो इस तरह से जो है newspaper की जो भी heading होती है उसको हम किसमें लिखते हैं उसको लिखा जाता है present indefinite tense में अगली बात आती है commentary की live commentary उसमें action किसमें होता है continuous में होता है action उसमें लगातार अगर आप हिंदी में देखेंगे तो लगातार जो है किसमें होता है action continuous में होता है लेकिन फिर भी उसको ब्यक्त कैसे किया जाता है present indefinite tense में कहने का मतलब यह है जैसे मान लिजी क्या गया गित सीमा रिखा की तरफ जा रही है आप कमेंटरी सुन रहे है क्रिकेट की तो उसमें इस तरह से अगर आ गया लिखा है the ball is running down to the boundary line तो यह बाग की क्या है गलत है क्यों गलत है क्योंकि यह live commentary जो होती है live commentary को कभी भी किसी भी तरह से आप उसको continuous tense में नहीं रख सकते इसको जब भी लिखा जाएगा इसको जब भी लिखेंगे हमेशा जो है इसको present indefinite tense में ही लिखेंगे कैसे लिखेंगे the ball runs down the ball runs down to the boundary line तो इस तरह से जो है हम newspaper की लाइब कमेंटरी को भी हम present indefinite tense में ही रखते हैं जिसे हमने कहा गेदबाज ने दौड़ना शुरू किया तो कैसे लिखेंगे the baller starts running तो यहाँ पर भी देखेंगे यह लिखा है starts गेदबाज ने दौड़ना शुरू किया इसका अगर देखेंगे अर्थ निकालेंगे तो हो जाएगा the baller started running लेकिन नहीं इसको जो है हम लिखेंगे present indefinite tense में चाहे वो past में हो जाए action चाहे वो perfect में हो जाए चाहे वो continuous में हो हर परिस्तिती में हमें किसका प्रयोग करना है सिर्फ और सिर्फ present indefinite tense का प्रयोग करना है एक बाद आती है exclamatory sentence की exclamatory sentence में जैसे अगर किसी भी वाकिकी सुरुवात here या there से सुरू किससे किससे here या there से अगर वाकिकी सुरुवात होती है here या there से अगर वाकिकी सुरुवात होती है तो वहाँ पर भी हमको किसका प्रयोग करना चाहिए present indefinite tense का प्रयोग करना चाहिए here और there से वाकिकी सुरुवात अगर होती है तो वो वहाँ पर action तो जो अगर present में देखेंगे तो actually action जो है वो continuous में होगा लेकिन उसको हम रखते किसमें है indefinite में जैसे कहा जाए here comes the bus here comes the bus यहाँ पर note of exclamation लगाना जरूरी है इसमें ऐसा होता क्या है कि आप खाड़े हो एकदम चिलचिलाती धूप में और बस का इंतजार कर रहे हो तीन चार लोग जो है आपके साथ जो है और भी खड़े हो बस ना रही हो तो उस पर इस्तिती में अचानक दूर से जब बस दिख जाती है तो वहाँ पर भाव निकलता है अचानक sudden feeling जो होती है वो बस आ रही है तो यह अंग्रेजी में इसको जो है हम व्यक्त करते हैं तो इसको अंग्रेजी में जो है here comes the bus से व्यक्त करेंगे जैसे का जाए there he goes there he goes तो इसका अर्थ अगर देखेंगे तो he is going there और इसका अर्थ ही होगा the bus is coming here लेकिन जब यह पहले जब inversion कर देते हैं तो वहाँ पर क्या होता है here the year जब पहले आ जाता है तो यह वाक्त की जो है indefinite tense में परिवर्टित हो जाए दूसरी चीज जिसमें एक जो समझने लायक है उसमें यह है कि अगर verb प्लस noun रहता है exclamatory sentence में अगर noun subject के रूप में होता है तो उसे कहां रखेंगे उसे रखेंगे main verb के बाद अगर subject के रूप में प्रनाउन होता है सब्जिक के रूप में प्रनावन होता है तो उसे कहां रखेंगे में वर्ब से पहले दो चीजे दिमाग में रखना है नावन अगर होगा में वर्ब से उसमें सब्जिक के रूप में तो उसको हम कहां रखेंगे, main verb के बाद रखेंगे, और अगर subject के रूप में प्रणाउन होगा, तो उसे हम main verb से पहले रखेंगे, जैसा कि यह वाक्य में आप देख सकते हैं, यह comes क्या है, main verb है, और इसके बाद क्या आया है, noun, तो यहानी कि verb के बाद क्या आएगा, कैसे हम इनका प्रयोग करते हैं, यह तो present indefinite tense के बारे में हो गया, अब इनके बारे में exam के viewpoint से देखेंगे, कैसे परिच्छा में किस तरह के प्रस्ण आते हैं, यह present indefinite tense का क्योवल पूरा यूज हमने आपको बताया, और इसके बाद अगले वीडियो में हम आपको बताएंगे, present indefinite tense का प्रयोग कैसे करते हैं, और यह चीजे आप इसको अच्छे तरीके से समझेगा, समझने के बाद फिर कल जब हम, समझने के बाद जब हम, कल अगले वाले वीडियो में जब आपको बताएंगे, present indefinite tense का प्रयोग कैसे किया जाता है, कहां किया जाता है, competition में किस तरह से questions आते हैं, इन सब पर हम विस्तार से चर्चा करेंगे, और आज की वीडियो के लिए इतना ही, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो, तो आप इसको like करिए, share करिए, और मारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लिजेगा, धन्यवाद,